हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। सबसे पहले तो दिल से thank you जो Nifty Bank Nifty एनालिसिस शुरू की है वो आपको पसंद आई तो शुक्रिया। तो चलिए आज बात करेंगे Nifty Bank Nifty की और साथ में बात करेंगे एक ऐसा सेक्टर जहां Bangladesh crisis का बहुत भयंकर वाला फायदा मिल सकता है। तो किस सेक्टर की बात कर रहा हूं अगर कमेंट में बताएं तो मुझे आइडिया लगेगा कि आप भी मार्केट से जुड़े हुए हैं। और चलिए शुरू करते हैं निफ्टी पर। तो जहां तक निफ्टी की बात करें, कल आप लोगों के साथ बहुत क्रिस्प क्लियर मैंने शेयर किया था कि भैया ये है एक टॉप जहां से गिरा और ये है दूसरा टॉप जहां से ब्रेकआउट हुआ और उसके बाद ये रिट्रेसमेंट का लेवल है, यानी ये सपोर्ट का लेवल है जो टेक्निकल एनालिसिस सिखाता है। मार्केट क्या किया, उसी सपोर्ट लेवल पे आया और वहां से ऊपर गया है। उसके अलावा जो मज़ेदार चीज़ थी मैंने आप लोगों को बताई थी कि मार्केट क्या करता है, जब भी ये रेंज बड़ी वाली कैंडल जो बनी थी जहां पर रिटेल भाइयों को लूटा गया था, मार्केट एक बार उसी एरिया में आता है और आप गौर करो उसी एरिया में यहाँ पर आया और फिर यहाँ से ऊपर की तरफ गया। यानी आप लोग जो झूठ मूठ में यहाँ पे ट्रेड करने को परेशान थे जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, और ईमानदारी से देखा जाए तो जहाँ पर था ये पिन बार कैंडल प्रॉपर से बना जो हमने कल आप लोगों के साथ लर्निंग शेयर की और तब वहाँ से सवा सौ पॉइंट की तेजी हुई। तो this is the thing जहां पे अगर आप प्राइस एक्शन को वैल्यू देते हो, प्राइस एक्शन को रिस्पेक्ट करते हो, आपको लिमिटेड और बेस्ट ट्रेड मिलते हो और आप सीख कर समझ कर आगे बढ़ते हो। तो निफ्टी ने आपको प्रॉपर किया। अब कहोगे आगे क्या है, तो सेम कहानी आगे बस यही है कि सपोर्ट पॉइंट को पकड़ा है, सपोर्ट पॉइंट से ऊपर गया है तो वही 500 का सपोर्ट कहलाएगा। उसके अलावा कोई दूसरी कहानी फिलहाल बनती नहीं है। और उस दूसरी कहानी में अब इसको कुछ करना है तो ये जो इनसाइड बार कहलाता है इसके हाई का ब्रेकआउट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें इसके हाई का लेवल क्या हो गया चौबीस हज़ार आठ सौ संतावन, यानी चौबीस हज़ार आठ सौ साठ, आठ सौ सत्तर पकड़ के चल सकते हो। तो ये हो गई निफ्टी की लेवल। अब हम बात करें बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी में कोई खास मूवमेंट नहीं हुआ, वही इनसाइड बार लगातार बनता जा रहा है। इसके 15 मिनट के चार्ट में आ जाओ तो आप पाओगे कि मार्केट वही रेंज में डांस कर रहा है और उस रेंज में ये जो नीचे का सपोर्ट है ये देखो प्रॉपर से सपोर्ट लिया। तो यानी निफ्टी ने जिस समय सपोर्ट लिया, बैंक निफ्टी ने भी उसी समय सपोर्ट लिया और साथ में गया। और ये बड़ी प्यारी चीज़ होती है जब निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों साथ साथ चलते हैं ना, तो ये मार्केट को एक बहुत अच्छा मूव देने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर अगर आप बैंक निफ्टी के सपोर्ट लेवल पे आओगे तो बैंक निफ्टी का सपोर्ट लेवल 53,300 के आसपास का है, जो इसका रेसिस्टेंस लेवल है 53,900 का है। और डे टाइम फ्रेम में आते हैं तो आप देख ही पा रहे हो कि ये जो, अ, लेवल है 53,900 के पास का, ये जो पूरा इनसाइड बार बन रहा है, ये पहला इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। और ये जो दूसरा है 54,500 का, जो मैंने कल भी आपके साथ शेयर किया था। वहीं पर फिन निफ्टी में देखने की कोशिश करते हैं, फिन निफ्टी भी बिल्कुल इनसाइड बार ही बना हुआ था। 15 मिनट के चार्ट में आ जाओ, सेम कहानी जैसे निफ्टी वैसे बैंक निफ्टी और वैसे ही फिन निफ्टी बनी, यहां से पिन बार बना और तेजी हुई। तो ये है भैया प्राइस एक्शन, जहां पर अगेन अगर इसके लेवल पे हम बात करें तो लेवल में कोई चेंज नहीं।
आप इसके सपोर्ट लेवल पे देखो तो 24,750 का और रेसिस्टेंस लेवल 24,950 का है। तो ये है निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी की कहानी। और यही प्राइस एक्शन जब आप सीखते हो दोस्त तो खुद से ट्रेड कर पाते हो कब स्टॉक में बाय करना है। मान लो निफ्टी सपोर्ट लेकर ऊपर जाए, उस समय कोई स्टॉक भी आपके बाइंग के रडार पे है तो वो आपको अच्छा पैसा दे सकता है। तो आज से शुरू हो रही है हमारी स्टॉक मार्केट क्लास। अगर आपने बुक नहीं किया है तो अभी का अभी बुक कर लीजिए nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल करके, जहाँ पे इंट्राडे स्विंग पोजिशनल सब सीखेंगे। और ये लर्निंग इसलिए शुरू की है कि अब आप लाइव देख सकोगे कैसे मार्केट को प्रिडिक्ट किया जाता है, जो पहले मैं देता था फिर रोक दिया था, लेकिन वापस से आपकी डिमांड पर शुरू किया है। तो आपको समझ में आएगा मेरे 20 साल का एक्सपीरियंस क्या है। तो मौका ना जाए, क्योंकि सीखेंगे तभी कमाएंगे। जो लोग क्लास ज्वाइन करेंगे उन्हें अनलिमिटेड बेनिफिट मिलेगी, क्योंकि लाइव क्लास भी होगी, रिकॉर्डिंग वीडियो भी मिलेगा, रिवीजन भी मिलेगा, मेंटरशिप भी मिलेगा, हैंड होल्डिंग भी मिलेगा, स्टूडेंट ग्रुप भी मिलेगा, जहां पे गैप अप और गैप डाउन जब होता है तो क्या करना है, ऐसी हर चीज़ें बताई जाती है। और ये है एक चार्ट मार्केट ब्रीथ का, जो मार्केट ब्रीथ का ये डेटा हम आपके साथ लेकर आए हैं, जिसमें ये डेटा के आधार पर कितना स्टॉक, बत्तीस स्टॉक है जो साढ़े चार परसेंट से ऊपर है, छह स्टॉक साढ़े चार परसेंट से डाउन है, तीन दिन से लगातार छह स्टॉक ऐसे हैं जो बीस परसेंट ऊपर गए हैं, एक स्टॉक बीस परसेंट डाउन गया है तीन दिन से। कितने स्टॉक ट्वेंटी ई एम ए से ऊपर हैं, कितने स्टॉक फिफ्टी ई एम ए से ऊपर हैं, कितने स्टॉक टू हंड्रेड एस एम ए से ऊपर हैं, ऐसा डेटा बताता है, जिसके आधार पर ये, ये बताने की कोशिश करता है मार्केट कहाँ है। तो यहाँ पर बुलिश का परसेंट सिक्सटी टू है और बेरिश का परसेंटेज थर्टी टू है। इसका अर्थ ये है कि भैया मार्केट अभी खूब न ज़्यादा पावरफुल ऊपर की तरफ है, न खूब पावरफुल नीचे की तरफ है, जो कि आपको इस ब्रीद से पता चल रहा है। वहीं पर अगर हम सेक्टर की तरफ नज़र डालें तो आज कंस्ट्रक्शन सेक्टर में तेजी दिखी और आईटी सेक्टर में तेजी देखी, उसके बाद पीएसयू बैंक है। वहीं पर गिरावट वाले सेक्टर में आ जाओ तो मीडिया एंटरटेनमेंट और एनर्जी सेक्टर के शेयर है। अब एक नज़र ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आप पाओगे तो ये कॉल का एरिया, ये पुट का एरिया, ये निफ्टी का ऑप्शन चेन हम आपको दिखा देते हैं। ये साढ़े चार लाख है और ये साढ़े चार लाख है चौबीस हज़ार सात सौ का, यानी चौबीस हज़ार सात सौ का एक रेसिस्टेंस एरिया और वहीं पर चौबीस हज़ार आठ सौ का एक रेसिस्टेंस एरिया आपको यहाँ पर एज पर ऑप्शन चेन दिख रहा है। वहीं पर अगर हम सपोर्ट लेवल पे जाते हैं तो आप पाओगे चौबीस हज़ार पाँच सौ का पहला सपोर्ट एरिया और उसके बाद पाओगे चौबीस हज़ार तीन सौ का दूसरा सपोर्ट एरिया है ओआई के हिसाब से। यहाँ पे हमेशा याद रखिएगा, जो प्राइस एक्शन के लेवल होते हैं वहीं पर अगर ओआई का लेवल दोनों मैच करता है तो बहुत फायदा होता है, लेकिन सिर्फ ओआई देखकर अगर आप ट्रेड करोगे हमेशा नुकसान होगा। उसको भी मैं डे बेसिस पर प्रूफ करूंगा, बशर्ते कि आप पेपर पेन में नोट करोगे। और साथ में प्राइस एक्शन के लेवल 90% टाइम कैसे करेक्ट होंगे उसको भी मैं डेली बेसिस पे प्रूफ करूंगा। इसलिए मैं कहता हूं भाव भगवान है। तो उम्मीद करता हूं निफ्टी बैंक निफ्टी एनालिसिस पसंद आई हो तो कमेंट में बताइएगा, लोगों के साथ वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। और अब चलते हैं वो क्राइसिस वाले स्टॉक्स की तरफ। कि देखिए Bangladesh crisis के कारण एक ऐसा सेक्टर है जिसमें आग लगी हुई है और पटाखे रूपी शेयर दनादन फटे जा रहे हैं। अब इसका फायदा क्या है? फायदा यह है कि अगर वो स्टॉक ब्रेकआउट पे है तो आपके लिए एक मौका हो सकता है। तो आखिर क्या है खबर, चलिए समझते हैं और कैसे इस सेक्टर के शेयर को फायदा मिल सकता है उसको जानते हैं। जिस सेक्टर की बात कर रहे हैं उसका नाम है textile sector और तीन परसेंट से भी ज्यादा का कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में। आपके पास textile का कौन सा शेयर है आपके पोर्टफोलियो में, कमेंट में जरूर बताइएगा। तो बांग्लादेश की क्राइसिस में नहीं जाएंगे, वो आपको पता होगा। ग्लोबल textile industry में सेकंड लार्जेस्ट मार्केट है बांग्लादेश का, जो मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट करने में मास्टर है। और वहां पर बड़ी कंपनियां जैसे Nike, Puma, H N M, Walmart अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगा रखे हैं और एक्सपोर्ट करते हैं। और हम हैं चौथे नंबर पर, तो हमें मौका कहाँ है? दूसरे नंबर पे आने का। ओवरऑल कंट्रीब्यूशन की बात करें तो पूरे वर्ल्ड के textile एक्सपोर्ट मार्केट में आठ से दस परसेंट का कंट्रीब्यूशन करता है बांग्लादेश और हम करते हैं चार से पांच परसेंट, यानी काफी गैप है। लेकिन बांग्लादेश में जो हालात चल रहे हैं इससे वहां की जीडीपी पर भयंकर बुरा वाला असर पड़ा है और ऐसे में बड़ी कंपनियां शिफ्ट करने का प्लान कर रही है और मौका कहां मिलेगा? इंडिया में। उनके इस डिसीजन को बूस्ट किया वहां की सरकार ने। बांग्लादेश का सबसे बड़ा textile इंडस्ट्रियल पार्क बेक्सिमको ग्रुप ने बत्तीस कंपनियों को सेल करने को कहा है। अरे बाबा, बत्तीस कंपनी बेचेंगे। तो ये इंडियन textile और गारमेंट कंपनी के लिए एक पॉजिटिव सिग्नल है, खासकर अब जब बांग्लादेश गवर्नमेंट ने सेल या लीज पर देने का फैसला लिया है। अब ये जो ग्रुप है बांग्लादेश का सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर ग्रुप है। वहां पर लिक्विडिटी क्राइसिस का सामना किया जा रहा है, पैसा की कमी। और इस ग्रुप के पास एक सौ उनसठ कंपनी है, जिनमें से तीस से बत्तीस कंपनी को सेल कर दो या लीज पे डाल दो, ऐसा कहा जा रहा है। और ये, ये इंडियन गारमेंट मेकर और textile एक्सपोर्टर के लिए अपॉर्चुनिटी है। कुछ मेजर textile industry को देखें तो आपके सामने मैं दिखा देता हूं, ये वो हमारे नाम हैं जो दनादन एक्सपोर्ट करते हैं, यानी जो सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं वो आपके सामने है। डोमेस्टिक में इनका मार्केट परसेंटेज कम है। तो अब आप यहां पे देखोगे, चार्ट पे देखोगे तो आपको फायदा मिल सकता है। तो ये क्या हो गए, टॉप की कंपनियां हो गई जिनको बूस्ट मिल सकता है। साथ ही textile industry में बढ़ती इनस्टेबिलिटी देखने को मिल रही है, जिससे ये चिंता है कि बड़े इंटरनेशनल फैशन ब्रांड अपने ऑर्डर को कहाँ शिफ्ट करेंगे, इंडिया शिफ्ट करेंगे, क्योंकि इंडिया एक ग्रोइंग इकोनॉमी है। और लास्ट के कुछ सालों में हमने ये ट्रांसफॉर्मेशन भी देखा है, ऐसा नहीं कि सिर्फ बात है, सच में ऐसा देखा है। अब कहोगे कैसे, उसको मैं प्रूव करता हूं डेटा सेट के साथ। दो हज़ार चौबीस में भारत की यूएस textile मार्केट में हिस्सेदारी सात परसेंट तक बढ़ गई है, जो कि दो हज़ार में 6% थी। इसी तरीके से यूके textile मार्केट में भारत की हिस्सेदारी 5% से बढ़कर 6% हो गई। 2020 में चाइना का यूके मार्केट शेयर 27% था, जो 2024 में गिर के कितना हो गया पता है? 19%। इसलिए अब ग्लोबल बायर का फोकस कहाँ होगा? भारत, यानी इंडिया, हमारा हिंदुस्तान। तो ये textile sector के लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो यहाँ से ये क्लियर हुआ कि लास्ट के सालों में भी इंडिया ने खुद को मजबूती से मजबूत किया है, यानी हम सिर्फ अभी की बात नहीं कर रहे, सच में ट्रांसफॉर्मेशन चालू हो चुका है। तो ये क्या हुआ इंडिया के लिए ग्लोबल अपॉर्चुनिटी, यानी अगर कंपनियां सच में फायदा लेती हैं, सच में कंपनियों के पास ऑर्डर आता है, सच में प्लांट लगते हैं, तो ये एक लॉन्ग टर्म की कहानी बनेगी। तो हम इस तरीके से आपको सिखाते हैं कि कहाँ लॉन्ग टर्म की कहानी कैसे बन रही है, न्यूज़ क्या हो रहा है, उसको कैसे कंबाइंड करते हैं, पिछले सालों में सच में कुछ हुआ है या नहीं हुआ है, इन सबको मर्ज करो, ना कि सिर्फ वीडियो देखो और दौड़ के बाय सेल कर लो, बाद में फंस जाओ और बाद में ब्लेम गेम करो। लेकिन जब आप सुनते हो, समझते हो, इनके फाइनेंशियल को देखते हो, इनके बुक्स को देखते हो, कैसे ऑर्डर आ रहे हैं, कंपनी कैसे कैपेक्स कर रही है, तब आपको समझ में आता है। और उसके लिए फंडामेंटल एनालिसिस आपको सीखनी पड़ेगी, जो आप हमारे ऐप से या वेबसाइट पर जाकर खरीद कर सीख सकते हो। लेकिन फिलहाल तो भैया आग लगी हुई है textile sector में। तो लर्निंग पसंद आ रही है तो वीडियो को शेयर कीजिएगा और क्या इंप्रूवमेंट चाहते हैं वो भी कमेंट में बताइएगा। Thank you so much.